हेलो फ्रेंड्स, आप कैसे हैं? I hope कि बहुत बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स, वर्तमान की बात करें तो हर घरों में बिजली बहुत जरूरी है और अगर घरों से अगर बिजली चली जाती है तो मानो ऐसा लगता है कि आज हमारी जिंदगी ही चली गई। क्यों नहीं हम बिजली जाने से पहले ही हमारे घर में लगे inverter को बोल दे कि जैसे ही बिजली जाए आप सेवा देना शुरू कर देना। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपके घर में होना चाहिए एक upgrade solar inverter. Solar inverter इसलिए बोला है कि अगर आप नॉर्मल inverter बैटरी लेंगे तो एक बार अगर आप बिजली से चार्ज कर लेंगे, लेकिन मान लीजिए दो दिन बिजली नहीं आती है तो फिर कहां से चार्ज करेंगे? इसलिए आपके पास होना चाहिए solar inverter बैटरी। अगर आप अभी मान लीजिए सिर्फ inverter बैटरी ले रहे हैं और भविष्य में solar ले रहे हैं तो भी आप इस inverter पर solar लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के, जो आज तक मार्केट में नहीं दिखे हैं। Eastman Company के नए लॉन्च हुए solar pro upgrade inverter के बारे में। अगर हम inverter के रेंज की बात करते हैं तो यहां पर आपको 12 वोल्ट में Solar Pro 850 VA, जो यानी कि 12 वोल्ट है, Solar Pro 1000 VA जो 12 वोल्ट है, Solar Pro 1400 VA वो भी 12 वोल्ट है और साथ में ही Solar Pro 2000 भी है, ये 24 वोल्ट हैं। अगर यहां पर inverter एप्लीकेशन की बात करते हैं, एप्लीकेशन यानी कि आप क्या-क्या लोड चला सकते हैं, कहां-कहां लगा सकते हैं। अगर हम यूज की बात करते हैं तो घर के लिए, ऑफिस के लिए, किराना की दुकान है तो उसके लिए, ई मित्र के लिए, कॉलेज, हॉस्पिटल, मेडिकल, यानी कि ऐसी जगह जहां पर 2000 वाट तक का लोड आपको चलाना है तो आप यहां पर ये inverter खरीद सकते हैं। अगर हम बात करते हैं कि क्या-क्या हम एप्लीकेशन इस पर चला सकते हैं, तो 850 VA का खरीद रहे हैं तो आपके घर पर अगर लाइट और फैन है, साथ में टीवी है, तो ये तीनों आप 850 VA पे चला सकते हैं। सेकंड, अगर 1000 VA की बात करते हैं तो लाइट, फैन, टीवी, साथ में कूलर भी चलाइए। थर्ड, अगर अपन 1400 VA की बात करते हैं तो light, fan, cooler, fridge, TV, सब कुछ यानी कि नॉर्मल घर में जो भी आपके हैं लोड, वो आप इस पर रन कर सकते हैं। थर्ड आता है यहां पर 2000 VA का। 2000 VA का 24 वोल्ट में आता है और इस पर दो बैटरी लगा सकते हैं आप। और यहां पर अगर लोड की बात करते हैं तो अगर आपके घर में इंडक्शन कुकटॉप है जो 1200 वाट तक का है तो वो आप इस पर रन कर सकते हैं, साथ में ही आपका लाइट फैन भी रन हो जाएगा। या फिर आपके घर में जो टैंक है उस पर जो आधा एचपी तक का जो वाटर पंप है उसको रन कर सकते हैं और साथ में ही आप इस पर फ्रिज भी चला सकते हैं, कूलर भी चला सकते हैं, यानी कि घर का जो नॉर्मल सारा लोड है वो आप 2000 VA तक चला सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है inverter वारंटी। तो दोस्तों, Eastman Company आपको यहां पर 36 मंथ की वारंटी देती है, साथ में आपको यहां पर 10 साल की ट्रांसफार्मर पर वारंटी भी मिल जाती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि इन inverter पर हम बैटरी कौन-कौन सी लगा सकते हैं। यहां पर ये inverter तीनों तरह की बैटरी सपोर्ट करते हैं, lithium ion battery, lead acid battery या फिर फ्लैट बैटरी। अगला पॉइंट आता है कि inverter पर आउटपुट कितना दे सकते हैं आप।
यहाँ पर एकमात्र inverter है जो यानी कि VA इक्वल टू वाट चलता है, यानी कि जितने VA का inverter है आपके पास में उतने वाट तक का आप लोड चला सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है inverter के फीचर्स क्या है। तो फर्स्ट यहाँ पर PWM चार्जर मिलने वाला है जो हाईएस्ट एफिशिएंसी में आपको मिल जाता है। और यहाँ पर चार्जिंग मोड आपको दो प्रकार के मिलेंगे, फर्स्ट STD चार्जिंग और सेकंड हाई चार्जिंग। बैटरी को अगर आप STD मोड पर चार्ज करते हैं तो ये 18 एम्पियर पर चार्ज होती है, अगर आप हाई मोड पर चार्ज करते हैं तो ये 20 एम्पियर से चार्ज करेगा। यहाँ पर आपको मिलता है बैटरी सिलेक्शन स्विच, यानी कि आप मैन्युअली बैटरी सिलेक्शन कर सकते हैं। आप जो स्विच है इससे यानी कि लीड एसिड बैटरी है या फिर लिथियम बैटरी है या फिर फ्लैट बैटरी है, तीनों का सिलेक्शन आप मैन्युअली कर सकते हैं। इस inverter में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, पहला मिलता है नैरो मोड और सेकंड मिलता है वाइड मोड। जब आप यानी कि कंप्यूटर यूज करते हैं तो आप इसे नैरो मोड में रखिए, जब आप यानी कि घरेलू उपकरण चला रहे हैं तो आप इसे वाइड मोड में रखिए। इस inverter में आपको थ्री वर्किंग मोड मिलते हैं। फर्स्ट हाइब्रिड मोड, अगर आपका inverter हाइब्रिड मोड में है तो यह ग्रिड, solar और बैटरी पर चलेगा, यानी कि ग्रिड से लोड चलेगा और solar से बैटरी चार्ज होगी। Second intelligent mode, solar grid और बैटरी, यानी कि solar से लोड चलेगा और solar से ही बैटरी चार्ज होगी। solar के एब्सेंट होने पर ग्रिड को तुरंत कनेक्ट कर देगा। जब solar पावर कम होगी तो solar से बैटरी को चार्ज होगी और ग्रिड से लोड चलेगा, और बैटरी वोल्टेज 13.8 वोल्ट होने पर ग्रिड डिस्कनेक्ट कर देगा। थर्ड मिलता है solar मोड, solar बैटरी और ग्रिड। फर्स्ट प्रायोरिटी solar से लोड चलेगा और solar से ही बैटरी चार्ज होगी। solar के एब्सेंट होने पर ग्रिड को कनेक्ट नहीं करेगा ये, और लोड बैटरी से चलेगा। बैटरी वोल्टेज 11.5 वोल्ट होने पर ग्रिड कनेक्ट हो जाएगी। जब solar पावर कम होगी तो ग्रिड से लोड चलेगा और solar से चार्जिंग शेयर करेगा। कि इस inverter में एक ऐसा स्विच मिलता है आपको जिससे यानी कि ग्रिड को आप इनेबल भी कर सकते हैं और डिसेबल भी कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको मिलता है यहाँ पर होम अवे स्विच। यह एक सिस्टम में स्विच होता है जिसका उपयोग बिना लोड करंट के बैटरी बचाने के लिए किया जाता है। यदि आप बैटरी को inverter से हटाए बिना ही पूरा सिस्टम बंद करना चाहते हैं तो होम अवे स्विच का उपयोग कर सकते हैं। यानी कि आप अगर एक महीने के लिए कहीं बाहर जा रहे हैं और आप अपना सिस्टम को बंद करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे कि बैटरी को अलग करेंगे, inverter को अलग करेंगे। इतनी झंझट किए बिना ही आप सिर्फ होम अवे स्विच को ऑफ कर दीजिए। तो जब solar या ग्रिड उपलब्ध होगा तो ये ऑटोमेटिक ही बैटरी को चार्ज करेगा और ग्रिड और solar न होने पर ये ऑटोमेटिक ही बंद हो जाएगा और आपकी बैटरी पूरी तरह से डिस्चार्ज नहीं होगी और डैमेज होने से बच जाएगी। अगला जो फीचर्स मिलता है पीवी रिवर्स प्रोटेक्शन, यानी कि जब अपन सोलर पैनल इंस्टॉल करते हैं तो उसके दो वायर आते हैं, एक प्लस आता है और एक माइनस आता है। जब आप inverter में आप उसको वायर को जोड़ रहे हैं और आपको पता नहीं है, उल्टे उल्टे वायर लगा देते हैं, तो आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है पीवी रिवर्स प्रोटेक्शन। जब आप उन वायर को वापस से सही जोड़ेंगे तो आपका सिस्टम काम करना शुरू कर देगा और सिस्टम डैमेज नहीं होगा। नेक्स्ट जो फीचर्स मिलता है डबल पीवी वीओसी प्रोटेक्शन, यानी कि कभी-कभी क्या होता है कि हमें पता नहीं रहता है या फिर हम आधी अधूरी जानकारी से ही हम इंस्टॉलेशन करना शुरू कर देते हैं, और अगर वीओसी से अगर डबल सोलर पैनल भी आप इंस्टॉल कर लेते हैं तो भी यहाँ पर जो वीओसी प्रोटेक्शन है उससे यानी कि आपका सिस्टम डैमेज नहीं होगा। नेक्स्ट फीचर्स मिलता है आपको बीएमएस प्रोटेक्शन। इन केस यानी कि अगर लिथियम बैटरी आपने लगा रखी है और बीएमएस हमेशा लिथियम बैटरी में ही लगता है, और अगर वो बीएमएस बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देता है, फिर inverter बैटरी को ऑटोमेटिक ही solar और ग्रिड से कनेक्ट कर देगा। नेक्स्ट फीचर्स मिलता है टेम्परेचर गार्ड इनसाइड। दोस्तों आपने इन inverter के कई सारे फीचर्स के बारे में जाना है और भी कई सारे फीचर्स हैं जो मैं यहाँ पर वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताइए। साथ में ही दोस्तों आपके घर का लोड कितना है आप कैलकुलेशन करके बताइए कि आपके लिए कौन सा inverter इसमें से है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, साथ में ही आपके कोई भी सुझाव हो या फिर सवाल हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ में ही बेल आइकन को हिट करें। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें, साथ में ही हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें। मिलते हैं एक अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।